हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टो आर चानल आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम मनी प्लांट की पत्तियों को बड़ा और घाना कैसे कर सकते हैं दोस्तों आपको सब स्टेब बाय स्टेब बताएंगे क्या है वो सीक्रेट्स जो नर्सरी में अपनाएं जाते हैं जिससे एक छोटे से गमले में ही बड़े पत्तों वाला मनी प्लांट तयार हो जाता है तो आईए शुरू करते हैं यहां हमने एक छोटे साइस का पॉट लिया है आपको ये दिखाने के लिए कि एक छोटे गमले में भी आप बड़ी पत्तियों वाला मनी प्लांट उगा सकते हैं तो सबसे पहले हमने नीचे की तरफ कुछ पत्था डाले उसके उपर गार्डन सॉयल उसके उपर कुछ लीव्स जाली है और फिर सबसे इंपॉर्टन पार्ट दोस्तों एक छोटे गमले में हमें अगर मनी प्लांट की बड़ी पत्तिया चाहिए तो हमें उसको एक्स्ट्रा डाइट देनी होगी यानि हमें इसमें किसी ना किसी तरह की कोई खाद एड़ जरूर करनी होगी यहां हमने वर्मी कंपोस्ट यूज करी है अगर आपके पास गोबर की खाद या कंपोस्ट हो तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं अगर कुछ ना हो तो आप सिर्फ पत्तियों के चुटे-चुटे टुकडे करके अपने पॉट में नीचे की तरफ भर सकते हैं इसके बाद हमें एक मॉस्ट चिक की जरुवत होगी अगर आपके पास मॉस्ट चिक नहीं है तो आप इस तरह से उसे घर पर ही बना सकते हैं जैसे हमने एक लकडी के टुकडे पर बोरी इस तरह से लपेटी है इस चिक को हम अपने पॉट के बीचो बीच में लगा देंगे वीडियो में दिखाये गए तरीके से दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और 20,000 सब्सक्राइबर्स के हमारे टार्गेट तक पहुँचने में हेल्प करें इसके बाद हम लेंगे मनी प्लान की कुछ कटिंग्स हमें इस तरह से 2-3 पतियों की कटिंग्स तयार करनी है उन कटिंग्स में रूट्स पहले से ही हो तो बहुत ही अच्छी बात है इन कटिंग्स को हमें कुछ इस तरह से दबा के अपने पॉट में लगा देना है इसके बाद हमें कुछ इस तरह से इसे पानी देना है जब हमारी ये स्टिक मॉइस्ट रहती है तो हमारे मनी प्लान के पत्ते भी बड़े हो जाते हैं साइज में अगर आप ये स्टिक ना बना पाएं तो अपने मनी प्लान को किसी दीवार के सारे चड़ा दें तो भी उसके पत्ते बड़े हो जाते हैं तो दोस्तों ये है एक महीने बात का रिजल्ट आप देख सकते हैं कितनी अच्छी घनी और बड़ी लीवस हमारे मनी प्लान पर आ गई है हमने इसमें कुछ और चीजों का यूज भी किया है जो महीने में हमें सिर्फ एक बार इसमें डालनी है तो यहां हमने लिया है दो चमच चाय की पत्ती दोस्तों यह हमारे घरों में यूज होने वाली नॉर्मल टी लीवस है साथ ही हमने लिया है आधा चमच के आसपास हल्दी पाउडर यह दोनों ही हमारे मनी प्लान की ग्रोथ में बहुत ही अच्छा रोल प्ले करते हैं दोस्तों मनी प्लान को एसटिक सोयल बहुत पसंद होती है इसलिए जब हम चाय की पत्ती अपने पौर्ट में डालते हैं तो उससे हमारे सोयल की एसटिक बढ़ जाती है और मनी प्लान की ग्रोथ में हेल्प होती है और टर्मरिक यानी हल्दी हमारे पौधे को बिमारियों से बचाती है और इसे स्ट्रॉंग बनाती है हमने इन दोनों को मिक्स कर लिया है और अब हम सीधा इसे अपनी सॉयल पर अपलाए कर देंगे इसके बाद हमें ये ध्यान रखना है कि अपने पौधे से समय समय पे सारी डेड लिफ्स हटाते रहें और अपने पौधे को क्लीन रखें दोस्तों अब आपको अपने पौधे को अच्छी तरह से पानी देना है और इसे किसी ब्राइट सैंशाइन वाली जगह पर रखना है यानि किसी ऐसी जगह पर जहां बहुत तेज धूप ना हो लेकिन सूरज की रोशनी बहुत हो अगर आपने वीडियो में दिखाए गई सब चीजों को सही से फॉलो किया तो आपका मनी प्लांट भी इसी तरह हरा भरा हो जाएगा और उसकी लीफ्स भी इस तरह से बड़ी हो जाएंगी जैसे हमारे मनी प्लांट की हुई है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले